हाय फ्रेंड्स, मैं हूं दिलवर और आप देख रहे हैं smart study for career YouTube channel, जिसमें हर तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए शॉर्टकट ट्रिक्स और टिप्स लेके मैं आता रहता हूं। इस वीडियो में आपके साथ बात करेंगे Profit and Loss के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूलाज के बारे में, जिस फार्मूलाज के बिना आप Profit and Loss का किसी भी क्वेश्चन को आप सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पॉज कर सकते हैं, पॉज करके इसको नोट कर सकते हैं, या मेरे साथ साथ इसका कुछ कंडीशन भी है तो कंडीशन की भी आप देख लीजिए। तो यहाँ पर पहले एक चीज़ के C P is equal to cost price और S P is equal to selling price, तो यहाँ पर आपको ध्यान देना चाहिए। और देखिए, चलिए फर्स्ट formula देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए प्रॉफिट है, profit is equal to selling price minus cost price. तो यहाँ पर एक कंडीशन है कि सेलिंग प्राइस हमेशा कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा होगा, तभी जो है प्रॉफिट होगा। उसके बाद चलिए लॉस, इसका भी एक कंडीशन है। लॉस के लिए सेलिंग प्राइस सीपी सॉरी दोस्तों कॉस्ट प्राइस हमेशा जो है ज़्यादा होगा सेलिंग प्राइस से, तभी जो है लॉस होगा। उसके बाद चलते selling price profit plus CP यानी कि कॉस्ट प्राइस, तो यहाँ पर भी सेलिंग प्राइस ज़्यादा होगा कॉस्ट प्राइस से। उसके बाद चलते हैं selling price is equal to cost price minus loss, तो इस कंडीशन में आपका जो होगा कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस से ज़्यादा होगा। उसके बाद चलते हैं cost price is equal to selling price minus profit, तो इस कंडीशन में आपका होगा सेलिंग प्राइस ज़्यादा होगा कॉस्ट प्राइस से। उसके बाद चलते हैं cost price is equal to loss plus selling price, तो यहाँ पर सेलिंग प्राइस हमेशा से ज़्यादा होगा कॉस्ट प्राइस से। तो कुछ कंडीशन है, इसको भी देख लीजिएगा। और दोस्तों आप आ, किसी भी क्वेश्चन का मान लीजिए प्रॉफिट दिया हुआ है, सेलिंग प्राइस दिया हुआ है, आसानी से आप सॉरी दोस्तों कॉस्ट प्राइस दिया हुआ है, प्रॉफिट दिया हुआ है, सेलिंग प्राइस आप आसानी से निकाल सकते हैं। लॉस यहाँ पर सीपी दिया हुआ है, एसपी दिया हुआ है, लॉस निकाल सकते हैं। ऐसे ही बहुत ही सिंपल formula फार्मूलाज है। उसके बाद चलते हैं प्रॉफिट परसेंटेज कैसे निकालें। मान लीजिए किसी एक चीज चीज आपने बेच दी, मान लीजिए किसी एक चीज अस्सी रुपया का एक चीज़ आपने किसी को बेच दी और आपका जो प्रॉफिट हुआ वो हुआ ट्वेंटी रुपीज़, यानी कि सौ रुपया में उसको बेच दी। तो इस कंडीशन में प्रॉफिट होगा ट्वेंटी इंटू हंड्रेड, हंड्रेड जो कि यहाँ पर कॉमन है, और कॉस्ट प्राइस यहाँ पर जो आपका ओरिजिनल प्राइस है वो एट्टी, तो एट्टी लिख लीजिएगा, आपका प्रॉफिट परसेंटेज निकल के आ जाएगा। इसी तरह लॉस परसेंटेज निकल सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर किसी चीज़ को बेच दी और बीस रुपये आपका लॉस हो गया, तो twenty into hundred upon C P. इसी तरह और एक चीज़ ध्यान देना है कि आपको कि दोस्तों अगर किसी क्वेश्चन में प्रॉफिट परसेंटेज निकालने के लिए कहा है तो हमेशा जो होगा ये नीचे वाला सीपी यहाँ पर कॉस्ट प्राइस ही होगा, कभी भी सेलिंग प्राइस नहीं होगा। तो यहाँ पर अगर बोल देता है कि सेलिंग प्राइस के ऊपर प्रॉफिट परसेंटेज कितना है, तब आपको सेलिंग प्राइस लिखकर आपको आंसर निकालना है। लेकिन हमेशा जो नॉर्मली होता है वो होता है कॉस्ट प्राइस के ऊपर। अगर लॉस भी, लॉस परसेंटेज या फिर प्रॉफिट परसेंटेज निकालना है तो कॉस्ट, कॉस्ट प्राइस के ऊपर भी ही निकाल सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट formula है नाइन, सेलिंग प्राइस निकालना है is equal to cost price into one plus profit upon hundred. उसके बाद सेलिंग प्राइस, सॉरी दोस्तों कॉस्ट प्राइस निकालना है, selling price upon one plus profit plus profit upon hundred. इसी तरह इलेवन पे सेलिंग प्राइस निकालना है, cost price into one minus loss upon hundred, जिस कंडीशन में लॉस होगा उसी में ये formula है, और यहाँ पर भी लॉस का ही formula है। Selling cost price is equal to selling price upon one minus loss upon hundred. तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को साथ भी शेयर भी कर दीजिए, और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए आगे भी इसी तरह का और भी वीडियोस देखने के लिए।